तो हेलो गाइज, मेरा नाम है मयंक, तो स्वागत है आपका एक और GTA 5 की वीडियो में। तो गाइज यार कैसे हैं आप सब लोग, I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज अगर आपने लास्ट वाला एपिसोड देखा होगा तो आपको पता होगा कि जो ट्रेवर है भाई इतनी ज़्यादा बेकार वाली अपनी बेइज्जती कराया था उस 5 स्टार होटल में। यार लेस्टर ने अपने को क्लियर बताया था कि उसके अंदर अपने को ना सिंपल एंट्री नहीं मिल सकती, उसके बावजूद भी ट्रेवर के दिमाग में पता नहीं भाई क्या हीरो बनने का आया और उसके बाद भाई ये पहुंच गया उसकी एंट्री गेट पर। तो गाइस जब ये घर आया फिर दोनों एजेंट को पता चला इसके बारे में आके भाई खुद ही पागल है, खुद ही बता रहा अपनी बेइज्जती की इसकी आज हो चुकी है होटल के बाहर। और ये लोग इतना ज़्यादा हंसे हैं ना, और लेस्टर कह रहा है मैंने तुम्हें पहले ही बोला था कि ट्रेवर यार तुझे नहीं जाना चाहिए, जो मेरा प्लान है वो समझो, उसको करके फिर जाओ। लेस्टर का ये प्लान था कि हम लोग अच्छे से एक गाड़ी खरीदें और उसके बाद यार माइकल जाए सीधा अंदर तो शायद से अपने को एंट्री मिल सकती थी। और ट्रेवर गया, आपको पता होगा, ये तो जाके उसको बॉडी दिखा रहा है, डांस कर रहा है, और इसको तो यार उसने बेइज्जती करके भगा दिया। और अब लेस्टर से मेरी पूरी बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अब मेरे पास बहुत ज़्यादा बढ़िया प्लान है उस होटल के अंदर जाने का जहां पर है मिलिट्री का कर्नल। तो गाइस यार लेस्टर के पास इस टाइम पर बहुत ज़्यादा बढ़िया वाला प्लान है। तो लेस्टर इस टाइम पर कह रहा है ना कि अपने को अपनी रोल्स रॉयस जो अपनी गोल्ड वाली है उसको लेकर आना पड़ेगा पार्किंग से। तो मैंने इसको बोला ऐसा अपने को क्यों करना है, तो ये कह रहा है पहले उसको लेकर आ तो मैं तुझे सब कुछ बताऊंगा। तो चलो गाइस अब जल्दी से ना ट्रेवर भाई मेरे साथ अब चल, अब कोई प्रॉब्लम नहीं करनी तुझे, अब जल्दी से हम लोग चलते हैं नीचे की तरफ, पहले तू चल फिर मैं चलूंगा। तो चलो गाइस यार इस वीडियो का लाइक है मैं पूरे 15,000 लाइक का, चैनल को बिना जरूर से सब्सक्राइब कर देना। और हाँ गाइस यार इंस्टाग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, उसको भी जाके जरूर से ना फॉलो कर लेना। और जल्दी से अपने 5K complete करवाओ, 2K तो हो चुके हैं, 3K ही बचे हैं, 20 मतलब 2,05,000 होने में, तो जल्दी से करवा देना। अब जल्दी से हम आ तो चुके हैं नीचे की तरफ और ट्रेवर इस टाइम गाड़ी मैं चलाने वाला हूं। और देख लो जो अपनी दूसरी वाली गाड़ी है निसान GTR, उसको तो तुम्हारे भाई ने पार्किंग में खड़ा करके रख दिया है और ये है अपनी बूढ़ो गाड़ी। तो जल्दी से अब मेरे साथ में आके बैठ जा। और वैसे ट्रेवर ने ना भाई अपने से रेस जीत ली थी, हम थे बूढ़ो गाड़ी में और खुद तो निसान GTR चला रहा था। और आपको पता है निसान GTR बहुत ज़्यादा तेज़ भागती है। और इस टाइम पर हम लोग चल रहे हैं अपनी पार्किंग में रोल्स रॉयस गोस्ट को लेने, क्योंकि इस टाइम लेस्टर के दिमाग में मुझे नहीं पता कि कौन सा आइडिया आ रहा है। अचानक से उसने बोला कि जा करना जो अपनी सबसे महंगी गाड़ी है रोल्स रॉयस उसको जाकर ले आओ, उसके बाद फिर मैं तुम्हें प्लान बताता हूँ। तो चलो गाइस बिना किसी टाइम वेस्ट के ना हम लोग भी अपनी बूढ़ो गाड़ी को लेकर चलते हैं सीधा अपनी पार्किंग पे। ओके तो गाइस यार हम लोग ना फाइनली अपनी पार्किंग की लोकेशन के क्लोज हैं और एक तो ना रेड लाइट है, ऊपर से ना ये गाड़ी को मैंने इतना ज़्यादा संभाल संभाल कर रखकर ऐसे लग रहा है कि भाई इस पर टक्कर उक्कर लगी ना तो दिल पे टक्कर बसती है कसम से, क्योंकि ये जो गाड़ी है ना दिखने में आपको पुरानी सी लग रही होगी पर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। भाई खोल भी दो ना भाई, क्या ही रेड लाइट लगा रखी है कब से, सामने भी रेड है यहाँ पर भी रेड है, तो चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फाइनली अब लाइट ग्रीन हो चुकी है, अब अपने को ना जल्दी से चलना पड़ेगा। और क्या चूल्हा है भाई, इसको जाने पे ही नहीं आ रहा, भाग लेना। तो चलो सही है, अब जल्दी से ना हम लोग अपनी पार्किंग के क्लोज हैं। और भाई अब भी बहुत गंदे वाली टक्कर बचती और हम बच चुकी है। और एक सेकेंड जल्दी से चल, ये क्या सीन चल रहा है एक सेकंड के लिए, ट्रेवर मेरे साथ है, लड़ना कुछ भी नहीं है अपने को। और ये क्या सीन है, यहाँ पर ये बंदे अपनी सामने की तरफ पार्किंग है, देख रहे हो, और ये लोग अलग ही, इनको डरा कर भगाना है, मारना नहीं है इनको। और भाई ट्रेवर ने तो एम कर, एक सेकंड उसको देख ही कोई नहीं रहा है, देख रहे हो दोनों आपस में पागल हुए पड़े ना लड़ने में। 2 मिनट लगेगा इनकी गेम बजाने में। पर गाइस पता नहीं यार ये क्या ही शराबी है। देख रहे हो गाइस यार, एक बंदे को तो ट्रेवर ने बहुत ज्यादा गंदे वाला पीट दिया, उसके बावजूद भी इसमें पता नहीं कितनी ज्यादा चौड़ा। और एक सेकंड हट ट्रेवर मेरे सामने से हटे एक बार, इसको पिस्टल बजानी पड़ेगी। और बजाऊं क्या, ओ भाई सीधा मुझे लगा पिस्टल मैं मार ही देता हूं, और ट्रेवर ने बजा ही दिया इसके पिस्टल। और बंदा चल निकल बेटा, बहुत ज्यादा चोड़ में था और खत्म ही कर दिया। और जो दूसरा था वो उसकी किस्मत सही थी भाई, वो डर कर पहले भाग गया। और बाकी आवाज तो इधर ही कहीं से आ रही थी किसी की, और इस टाइम नहीं आ रही है। ये गिरा कर पीट दिया ट्रेवर ने इसको। सही ज्यादा कुछ ना ज्यादा ही चोड़ में थे, सस्ते सस्ते नशे करके। और ट्रेवर मेरी बात सुन, ओ भाई ट्रेवर जा चुका है गाड़ी लेने के लिए। और जल्दी से मैं अपनी बूढ़ा गाड़ी में बैठता हूँ, उसका इंतजार करता हूँ, और बस ट्रेवर आता ही होगा। भाई प्यार से जब हम लोग समझा रहे हैं इनको कि चुपचाप तुम लोग चले जाओ, पर नहीं यार चलो इतनी ज़्यादा कि लड़ाई कर लेंगे। और अपनी फाइनली रोल्स रॉयस गोस्ट आ चुकी है। अब जल्दी से ना इसको लेकर चलते हैं हम लोग लेस्टर के पास। और भाई कितनी ज़्यादा प्यारी लगती है यार। और जल्दी से ना चलते हैं। तो गाइस यार देख रहे हो गाइस बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है गोल्डन गाड़ी, और पक्का ट्रेवर ठोक देगा अभी मैं बता दे रहा हूँ। और एक सेकंड ट्रेवर यार रुक जा भाई, इसको मैं हॉर्न मार रहा हूँ तब भी नहीं रुकने पे आ रहा। और भाई गलती से ये पक्का यार खुद तो पता नहीं पागलों ऐसे कैसे चला रहा है गाड़ी को। और मेरी बात सुन, गाड़ी एक्सचेंज कर अपनी भाई, दोनों इस टाइम पर ना बहुत ज़्यादा महंगी गाड़ी हो जाएंगी, समझ रहे हो। रोल्स रॉयस भी इतनी ज़्यादा महंगी गाड़ी है, ऊपर से बूढ़ो गाड़ी अपनी और भी ज़्यादा महंगी है। और बाकी ना हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग ना कम कम गाड़ियाँ अपने हैकिंग बेस के एरिया के पास लेकर जाएं। अरे भाई इसको क्या दिक्कत है। और फाइनली ना मैंने अपना डोर तो बंद कर लिया है। और आ भाई ट्रेवर आ भी जाएगा ना पास में कि कहाँ चला गया, दिखने पे ही नहीं आ रहा है, अभी तो यहीं कहीं था। और भाई फाइनली दूर भाग गया था, पागल है भाई, बात ही नहीं मेरी सुनता है। और भगा रहा है इस टाइम पर पूरी गाड़ी। और इसको ना जल्दी से ना मैं बोल देता हूँ। तो चलो गाइस यार पार्किंग में मैंने लगाने को ट्रेवर को बोल दिया है। तो चलो गाइस यार ट्रेवर ना अपनी गाड़ी को लेकर के पार्किंग में जा चुका है। मेन बात ये है यार अपनी गाड़ी की, क्योंकि अपने पास पहली 2 गाड़ियां हो जाएंगी और इसको मिला के 3 गाड़ियां हो जाएंगी जो अपने हैकिंग बेस के सामने है। तो यार पहले हम लोग उनको किसी और पार्किंग में रखते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ जितनी कम गाड़ियाँ रहें उतना ज़्यादा सही है। 2 गाड़ियाँ सही हैं यार, इतना तो चलता है। और 3 गाड़ियाँ रखूंगा तो भाई यार अगर पुलिस गलती से भी आई तो दिक्कत हो जाए। आज आप भाई पागल है यार ट्रेवर, देख रहे हो। और ये बंदा भाग कर आया उसका बदला लेने के लिए शायद। और ट्रेवर इस टाइम पर लड़ने लग चुका है। और ये आंटी क्या कर रही है खड़ी होकर के। तो गाइस यार जैसे कि आप देख, अरे भाई आ जा ट्रेवर, पागल है क्या। एक तो पहले अपने पीछे मिलिट्री पुलिस इतने बंदे पड़े हैं, ऊपर से भाई सबके सामने यहाँ पर AK-47 उसके चेस्ट में भाई इसने घुसा दिया सारी। तो चलो गाइस यार कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस पुलिस वालों को ना पता चले और जो अपनी पार्किंग है उसके बारे में कुछ भी ना पता चले लोगों को। और यहाँ पर भाई इतने दिनों के बाद आज तुम्हारा भाई चला रहा है अपनी रोल्स रॉयस गोस्ट को, इतनी ज़्यादा ओपी लग रही है और ये पूरा गोल्ड है यार। इस गाड़ी में हम लोग चलेंगे और मुझे तो ये लग रहा है कि लेस्टर हमें बॉस बनाएगा और यार जो दोनों अपने एजेंट है उनको अपना बॉडीगार्ड बनाएगा और शायद से ट्रैवर को ड्राइवर बनाएगा। भाई ट्रैवर ड्राइवर में जचता है। अब जल्दी से ना भगाता हूँ अपनी गाड़ी को। देख रहे हो गाइस यार ये जो गाड़ी है ना कसम से बहुत ज्यादा बढ़िया लग रही है। अब जल्दी से आओ भाई हट जाना, अब जल्दी से ना अपने को चलना पड़ेगा लेस्टर के बेस पे। और ये एक सेकंड, ये कौन है भाई? और ये सब गाड़ियां वगैरह ब्लास्ट करता हुआ आ रहा है। अब जल्दी से अपने को चलना पड़ेगा। और भाई बंदा कौन है यार, पागल उगल है, नशे में गाड़ी चला रहा है मुझे जहां तक लग रहा है। और पीछे की तरफ देख रहे हो खुद भी उलट रहा है अपनी गाड़ी लेकर, और जितनी भी गाड़ियां हैं वो भाई गोलियां भी लगा रखी हैं इस व्हीकल में तो। और ये व्हीकल अपने पीछे पड़ा हुआ है। तो गाइस यार देख रहे हो यार इस गाड़ी में तो गोलियां लगी हुई हैं और मैं इस जगह पर कहाँ आ गया। और एक सेकंड क्लोज से देख लो ये बंदा कौन है भाई जो पागलों की तरह गाड़ी लेकर के मेरे पीछे आ रहा है। और ड्राइवर कह रहा भाई इस टाइम पर ना भगा ले, एक तो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट काम है अपने को रोल्स रॉयस लेकर जानी है अपनी। और भाई पुलिस क्या ही कर रही है, कहीं पुलिस का ही तो ये बंदा कोई नहीं है ना। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये FBI या पुलिस वालों की ही कोई गाड़ी है। और यहाँ पर भाई भगाती हुई आ रही है सब बंदों के बीच में से। अरे भाई क्या ही खतरनाक गाड़ी है। और ये भाई साहब ये बंदा कौन है? एक सेकंड इसके क्लोज चलता है बेटा, तू बहुत टक्कर मार रहा है और मैं तेरे टक्कर मारता हूँ। अब देख रहे हो गाइस बहुत ज्यादा खतर। ओ भाई एक सेकंड, आपने भी वही देखा जो मैंने देखा। एक बार भाई मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि ये VAGOS गैंग का लीडर है। कितनी ज्यादा खतरनाक गाड़ी लेकर के VAGOS गैंग का लीडर आया अपने को मारने के लिए। जब भाई हम लोग इसको ढूंढ रहे थे उस टाइम इसका कुछ भी नामो निशान नहीं था, और जब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट काम अपने को है और भाई गाड़ी लेकर ओ भाई क्या दिक्कत वाली काम कर दिया इसने, तो पूरी गाड़ी ही अपनी ठोक दिया है। तो जल्दी से ना अपने को इसको मारना पड़ेगा। अरे भाई ट्रेवर उस गाड़ी में ही है और अपनी जो रोल्स रॉयस है पूरी ये तोड़ देगा यार। जल्दी से ना मुझे बैठ के इस में निकलना पड़ेगा, जो दिक्कत हो जाने वाली है। और वो अरे भाई बहुत ज्यादा खतरनाक गाड़ी है, इस टाइम पर थोड़ी दूर जा चुकी है। और ट्रेवर कह रहा माइकल तू निकल भाई पहले यहाँ से, और अपनी गाड़ी की कंडीशन देख रहे हो क्या बुरे वाली कर दी है। और ये गाड़ी नहीं है भाई, पूरी आफत है, पूरी मॉन्स्टर ट्रक लग रही है यार देखने में ही। और यार अपनी इतनी ज्यादा बढ़िया गाड़ी रोल्स रॉयस गोस्ट का क्या ही काम कर दिया। और इस टाइम पर ये चलने पे भी नहीं है। ओ भाई वो अब खत्म है भाई, मुझे लग रहा कि अब ये गाड़ी पूरी खत्म हो जाएगी। और फंस कहाँ पे गई है यार ये गाड़ी, अब मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं, अब मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। और ट्रैवर मेरी बात सुन, तू भी निकल ले और मुझे भी निकलना पड़ेगा। तो गाइस यार इस टाइम पर जैसे कि आप देख रहे होगे हम दोनों यहाँ से भागने को सोच रहे हैं। और एक तो अपनी जो गाड़ी है इतनी ज्यादा महंगी गाड़ी इन्होंने पूरी बेकार कर दी है, और इतने ज्यादा बंदे आ रहे हैं पीछे से।
ओ भाई ट्रेवर मेरी बात सुन, कवर में आना पड़ेगा अपने को, ऐसे मत भाई पागल है ट्रेवर यार, बंदे देखकर मारता ही जा रहा है मारता ही जा रहा है। और अब आ जाओ भाई जिसमें दम है। और इतने ज्यादा बंदे हैं ना, और इस टाइम पर अपने को इस टाइम पर निकलना पड़ेगा, पीछे से और गाड़ियां आ रही हैं। तो जल्दी से ना इस गाड़ी को चुराते हैं। और देख रहे हो भाई क्या दिक्कत है यार, जब हम लोग सोचते हैं VAGOS गैंग के लीडर को ढूंढने की, भाई चल ले यार इसको भी अभी स्टार्ट करना। ओ भाई फाइनली ये गाड़ी ओपन हो चुकी है, मतलब यार चल चुकी है। और जल्दी से अब इसको चलाते हैं लेके जाकर भाई पहुंचते हैं सीधा लेस्टर के पास। तो गाइस यार जब हम इतने दिनों से VAGOS गैंग के लीडर को ढूंढ रहे थे उस टाइम भाई वो नहीं मिला, और अचानक से जब अपने को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम था, और देख लो भाई अचानक से पता नहीं न जाने कहाँ से इतनी ज़्यादा खतरनाक गाड़ी लेकर आया और आकर अपनी पूरी रोल्स रॉयस को ही डिस्ट्रॉय कर दिया, जो एक मेन रास्ता था अपने को उस होटल तक पहुंचाने का। और यार अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं लेस्टर को जाकर क्या बोलूंगा, और मेरा तो खुद दिमाग पूरा खराब हो चुका है। अब जल्दी से एक सेकंड, एक सेकंड, ये गाड़ी वैसे भी बहुत ज़्यादा बेकार लग रही है, निकल यहाँ से। तो चलो गाइस अब जल्दी से उसकी बाइक पर बैठते हैं, और बाइक के बैठने के बाद हम लोग पहुंचते हैं सीधा अपने हैकिंग बेस पे। और तू चला, मैं तो बैठा हूँ पीछे की तरफ। और यार देख रो ट्रैवर यहाँ पर अभी भी बिली मारता हुआ जा रहा है, और यार मेरी भी कुछ गोलियां वगैरह बची हैं। तो गाइस अपने को ना अब जल्दी से लेस्टर के पास पहुंचना पड़ेगा। जो मेन दिक्कत वही है, जो अपनी रोल्स रॉयस गोस्ट थी उसी को VAGOS गैंग के लीडर ने डिस्ट्रॉय कर दिया। और वैसे लगा नहीं था भाई वो गाड़ी डिस्ट्रॉय हो जाएगी, और पर हो चुकी है यार। अब जल्दी से मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा, अब जो बात है वो लेस्टर बताएगा। तो चलो गाइस अब जल्दी से अंदर की तरफ चलते हैं और लेस्टर को चल के बताते हैं कि यार गाड़ी हम लोग लेकर ही नहीं आ पाए। वैसे यार अपनी कोई भी गलती नहीं थी, और पता नहीं VAGOS गैंग का लीडर पता नहीं ना जाने कहाँ से आ गया। और अरे सुनेगा ये कह रहा हाँ गाड़ी ले आए और मेरा अगला प्लान ये है, सुनता है ही नहीं है लेस्टर बात को, अपना ज़्यादा ही दिमाग चला रहा है इस टाइम पे। और ट्रेवर इस टाइम इसको बताने लग चुका है सब कुछ कि क्या सीन अपने साथ हो चुका है यार। तो गाइज यार देख रहे हो लेस्टर कह रहा है तुम्हें सल्यूट है यार, तुमने बहुत ज़्यादा बढ़िया काम कर दिया। अब हम लोग गए थे अपनी गाड़ी लेने के लिए, अब लेस्टर भाई बिन बात के कह रहा है यार तुम कैसे नहीं ध्यान दे पाए कि इतनी ज़्यादा महंगी गाड़ी अपनी पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी है। और भाई सब बेकार सीन है यार, मैं VAGOS गैंग के लीडर को बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और इस टाइम पर मैं जा रहा हूँ पूरे VAGOS गैंग के एरिया में, और ट्रेवर भी मेरे साथ जा रहा है। और हम लोग जाकर वहां पर ना ऐसी ज़्यादा तबाही मचाएंगे ना कि जिसने भी अपनी गाड़ी तोड़ी है उसका लीडर खुद वहां पर आएगा। और इस टाइम पर बाइक भाई शुक्र करो एक गाड़ी को हम लोग अपनी जो बूढ़ो गाड़ी है उसको तो हम लोग खड़ा करके आ गए थे, और ये ट्रेवर पता नहीं भाई कहाँ रह गया, अब आया है भाई जाके। तो चलो गाइस यार इस टाइम पर वेस्ट वगैरह ट्रेवर पूरी डाल कर आ चुका है, और देख रहे हो हाथ में है ट्रेवर की गन, और पूरे गुस्से में तो ट्रेवर है। लड़ाई वैसे मैं करता नहीं हूँ, पर ट्रेवर वाला दिमाग इस टाइम पर मुझे लगाना पड़ेगा। और हटो अभी तुम्हें मैं मार दूंगा भाई गन उनसे।
और इस टाइम पर जो भी मेरे रास्ते में है ना, सही बात है कसम से सीधा मार देंगे। और ड्राइवर तो अब भी से ना भाई कह रहा है कि सब ट्रैफिक खाली कर दो और जितने भी हो ना सामने हट जाओ अपनी गाड़ी ले ले करके। और भाई मार मत देना, यहाँ पर आगे पुलिस स्टेशन भी पड़ता है। और देख लो ज्यादा ही चोड़ में है ड्राइवर। तो चलो गाइस यार इस टाइम पर कसम से बहुत ज्यादा दिमाग खराब है। अब तो पूरे VAGOS गैंग में घुस करके उसके लीडर को तो कुत्तों की तरह पीटूंगा मैं, बस एक बार ना उसका लीडर मिल जाए। और यार पर मुझे लग रहा है ना अब तो वो होगा, पर सिक्योरिटी भी बहुत ज्यादा वहां पर होगी। ओके तो गाइस यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे ना, हम लोग पहुंच चुके हैं VAGOS गैंग के एरिया के बहुत ज्यादा क्लोज, और वहां पे चल के देखते हैं कौन आज मारा जाएगा और कौन जीतेगा। और सबके सब जो भी VAGOS वाले हो ना, आ जाओ भाई, आज तो तुम्हारी गाड़ियां ही पूरी ब्लास्ट कर दूंगा। और जिसमें दम है भाई आ यहाँ पर। भाई मुक्के क्यों मार रहा हूँ, अभी मरने वाले काम कर रहा हूँ, निकलना यहाँ से। क्या ही भाषा बोल रहा है, बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही है। और कितने बंदे हो, सबके सब आओ। और पीछे भाई तू ज्यादा चोट में चल निकल यहाँ से। और पहले इसी ने किसी को मार दिया, तो चलो सही है, रन एंड गन पूरा चलेगा आज, देखा जाएगा। और देख लो अब VAGOS वाले डर चुके हैं, और बिन बात के इनकी कोई गलती भी नहीं है यार, बिन बात के ना आज ये लोग पीटने वाले हैं क्योंकि इनके जो बॉस ने आज गलती कर दिया है। तो निकलो बेटा, ट्रेवर को क्या तुम लोग मारोगे, मेरे से लड़ो ना पहले। तो सही है भाई, अब देख लो क्या खतरनाक वाला सीन हो रहा है। इसको गंजे यहाँ पर मैं खड़ा हूँ और ये सामने लड़ने में लगा है। और शॉटगन निकल गंजे, तेरे खोपड़ा ऐसा फोड़ूंगा ना पूरा भाई, बाल ही नहीं आएंगे मुड़ के। और यहाँ पर तू भी खा ले, और जो मर गया उसको भी मैं 4 बार मारूंगा। और इसको देखो ज्यादा कवर आ रहा है, पिछवाड़े पर ही ना 2-2 3-3 शॉट शॉटगन चिपकाई दिए तुम्हारे भाई ने। तो सही है, अब चाहे पुलिस आ जाए और हम लोग नहीं डरने वाले। और इतनी ज्यादा दूर से भाई क्या हिम्मत कैसे हो रही है तेरी चलाने की गन, निकलना यहाँ से। और कोई बंदा है तो जल्दी से आ जाओ। और बाकी तो मुझे लग रहा है कि हमने बंदे तो मार दिए हैं और अभी तक इनका लीडर नहीं आया है। ओ भाई ड्राइवर ने एक पिस्टल मारी है गैस can pay, और गैस can तो क्यों, जो गाड़ी तेल वाली होती है उस पे, और पूरे ब्लास्ट ही ब्लास्ट होने शुरू हो चुके हैं यहाँ पर। और इनको नहीं छोड़ना, इनको तो भाई क्या ही गंदे वाली इनकी गेम बजा दिया है। अब जल्दी से ना और बंदे पता नहीं न जाने कहाँ पर हैं, और इस बाइक को अपने पास रखता हूँ। इन्होंने हमारी एक गाड़ी तोड़ी है और बदले में पूरा इनका एरिया ही तोड़कर रख दूंगा। और बाकी यार सारी गलती इनके बॉस की है, और बस एक बार वो दिख जाए ना तो क्या गंदे वाली इनकी गेम बजा दूंगा। और रुको भाई, इस पे मैं स्टिकी बम चिपकाता हूँ और ब्लास्ट अभी कर देंगे। तो पीछे चल, 3 2 1। तो चलो गाइस यार यहाँ पर ना पूरे एरिया में इनकी तबाही मचा दिया है। और जितने भी बंदे थे मुझे नहीं लग रहा कि अब ये लोग होंगे। भाई आओ ना घर से बाहर, अब डर गए हो क्या सबके सब। और जो भी इनके मेन डोर हैं उनको मैं ना बजूका मार मार के ब्लास्ट करने को ट्राई करता हूँ। देख रहे हो गाइस यार इस टाइम पर ना हमने इनकी इतनी ज्यादा गाड़ियां ब्लास्ट कर दी हैं, और कोई ये क्या भाई इनको उठाने आ रहा है, निकल ले यहाँ से, अभी ब्लास्ट कर दूंगा पूरा, कसम से बोल दे रहा हूँ। तो चलो सही है यार, एक आधी गाड़ी और बची है, इसको भी ना पूरा तोड़ देते हैं। वैसे मेरा कोई भी मूड ये नहीं था कि हम लोग VAGOS गैंग के एरिया में घुस करके इनकी पूरी गेम बजा दें, और पर भाई गोलियां चलने लग चुकी हैं। एक सेकंड, ड्राइवर गाड़ी से दूर हो, वहां पर मैंने बॉम्ब रखा है। तो देख रहे हो भाई ड्राइवर भी आ चुके हैं अपने पास। यहाँ पर ना पूरी गाड़ियां ही फिर से ब्लास्ट कर दी हैं। ये देख रहे हो क्या ही भाई, क्या बहुत बढ़िया गाड़ी थी, पूरी ब्लास्ट ही कर दी है। अब जल्दी से अपनी बाइक पर बैठते हैं और थोड़ा सा आगे की तरफ चलते हैं, क्योंकि ना पुलिस भी आ सकती है और सायरन वगैरह बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और इतना ज़्यादा गुस्सा मेरा शांत नहीं हुआ है। तो एक सेकेंड, दिक्कत की कोई भी बात नहीं है। और भाई ये पीछे से क्या हुआ है, पीछे और बंदे हैं इनके। आओ भाई लड़ना है ना तेरे को, ज्यादा ही वेगोस का लीडर बन रहा है क्या, तू ही है क्या लीडर? तो चलो इसको तो क्या ही भून के रख दिया गोलियों से। अब यार अब कभी भी ना सोचेगा नहीं, वैसे बचा ही नहीं है तो सोचेगा क्या वो बंदा। अब जल्दी से अपने को चलना पड़ेगा। और यार पुलिस भी आ चुकी है भाई, दिक्कत हो जाएगी। पहले ना मैं मास्क डाल लूँ, क्या बोलते हो? मैं मास्क डाल लेता हूँ, नहीं तो यार और भी ज़्यादा बड़ी वाली प्रॉब्लम यहाँ पर हो जाने वाली है। चलो गाइस यार फाइनली हमने ना इस टाइम पर मास्क वगैरह तो डाल लिया है। और जो पुलिस वाले हो देख रहे हो क्या ही इस टाइम पर ना फायरिंग वगैरह तो कर रहे हैं गंदे वाले, और साथ ही साथ अपने ऊपर नेड वगैरह भी फेंक रहे हैं। और भाई ये क्या हुआ, नीचे इतनी ज़्यादा गहराई थी और मैं पागलों की तरह अपनी बाइक को इधर ले आया। अब जल्दी से अपने को कोई व्हीकल चाहिए होगा, नहीं तो हम लोग सीधा आज मारे जाएंगे। मुझे तो ऐसी फीलिंग आ रही है अंदर से। और ट्रैप, ओ भाई गाड़ी आ चुकी है सामने से। और रुको यार पुलिस वाले माँ भाई इन्होंने फायरिंग करी है, वो सीधा मारे गए हैं। और ऊपर ओ भाई क्या ही ब्लास्ट हो रहा है। अपने को एक गाड़ी बचानी पड़ेगी। अरे भाई तोड़नी नहीं है। ड्राइवर कहाँ है, ड्राइवर कहाँ है भाई? ये रहा। मशीन गन से बस तू हेलीकॉप्टर को मार और मैं इनकी कोई गाड़ी चुरा लेता हूँ। तो चलो गाइस यार क्या ही बेकार काम इनके साथ कर दिया है। चल ना निकल यहाँ से, वेस्ट वेस्ट क्या डाल के आ रहे हो, सीधा ही मारे गए हो। तो चलो गाइस यार अब अपने को एक पुलिस की गाड़ी मिल चुकी है, और पर इस गाड़ी में भी अभी भी बात नहीं बनने वाली, क्योंकि इसके अंदर लगा होगा जीपीएस। तो अपने को ना इससे अलग कोई व्हीकल चाहिए होगा, या तो कोई बाइक भी चलेगी और इस टाइम पर ना साइकिल भी चलेगी यार। तो चलो गाइस यहाँ से ना भाई बंदे बहुत ज़्यादा हैं यार, बहुत ज़्यादा, कसम से लिटरली जैसे आप देख रहे ना बहुत ज़्यादा बंदे हैं। और क्या ही हेलीकॉप्टर भी ब्लास्ट हो रहा है। और जितने, अरे भाई ये गाड़ी पंचर हो चुकी है पूरी, मुझे तो जहां तक यही लग रहा है। और पूरी स्वैट टीम भी क्या ही उड़ उड़ के गिर रही है भाई, दिक्कत हो गई है ना यहाँ पर वेगोस के करके सब कुछ हुआ है। आज मेरा मूड इतना ज़्यादा बढ़िया था और भाई आज मैं सोच रहा था कि कोई भी लड़ाई ना करूं। और उसके बाद उन दो बंदों को पता नहीं क्या चुल मची जो अपनी पार्किंग के पास थे। उसके बाद यार वो तो चलो सही है, हम लोग अपनी गाड़ी आराम से गए लेकर के, और ये गाड़ी भाई यार उन्होंने ब्लास्ट कर दी रोल्स रॉयस। वेगोस गैंग के लीडर के बंदे तो मारे गए हैं, कुछ तो मारे गए हैं, पूरे नहीं मारे गए हैं। और खुद भाई वो बचकर भाग गया। और ये गाड़ी नहीं भाई चलने पे आ रही है यार, पूरी हिल रही है भाई, पंचर हो रखी है ये गाड़ी। अब जल्दी से अपने को ना इस गाड़ी से उतरना पड़ेगा और पहले काम करते हैं। और ये गाड़ी देख रहे हो भाई पूरी बेकार है, हिलने पे भी नहीं आ रही है, और उसके डोर ही लॉक हो चुके हैं। तो अपने को ना इस वाले डोर से उतरना पड़ेगा। और यहाँ पर ना शुक्र करो अपने पास वेस्ट है। और ये लोग क्या ही यार, इतने लोग खड़े हैं, निकलना गंजे, तू मरेगा बेटा, तू जितना मर्जी छुप ले, तुझे मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। अब अपने को इस गाड़ी से काम चलाना पड़ेगा, तो बैठ जल्दी से। और देख लो पुलिस भी बहुत ज़्यादा है, शुक्र करो हमने टाइम पर मास्क डाल लिया है, नहीं तो आपको पता है क्या सीन हो जाता है। और ये क्या, ओ भाई साहब यहाँ पर अपनी गाड़ी थोड़ी सी हवा में है पर ज़्यादा देर तक हवा में नहीं थी। और ये इधर ब्लास्ट हो ना जाए तो भाई क्या दिक्कत है, आज को कोई व्हीकल अपने को सूट ही नहीं कर रहा है यार। ओके तो गाइस यार यहाँ पर ना भाई ज़्यादा ही हालत और भी ज़्यादा बुरे हो रहे हैं, तो अपने को ना इनसे लड़ना पड़ेगा। और भाई नीचे की तरफ पार्किंग है और अपने को कोई व्हीकल चाहिए होगा। और मैं बिन बात के सिंपल बंदों को क्यों मार रहा हूँ, और हेलीकॉप्टर वगैरह पीछे की तरफ है। तो एक काम करते हैं, ड्राइवर मेरे साथ आ। ओ भाई साहब अपने को एक गाड़ी मिल चुकी है, तो सही है यार, इसमें बैठते हैं। और एक सेकेंड, पीछे की तरफ कुछ बाइक्स वगैरह खड़ी हुई हैं, तो जल्दी से ना कोई भी बाइक मिले उसके अंदर बैठते हैं। और जो चॉपर है भाई बिल्कुल अपने ऊपर है और पीछे है, और ये ड्राइवर भी सामने की तरफ है। अब जल्दी से अपने को बैठना पड़ेगा, या कोई भाई मेरे साथ ही बैठ जाना। तो चलो गाइस अब यहाँ पर भाई यार ये बाइक मुझे थोड़ी सही लग रही है, अब इसको भगाते हैं। और बाहर का रास्ता कहाँ पर है? हाँ भाई ये ओपन हो चुका है। और मेन दिक्कत आपको पता ही है किसकी है। अब भगाता हूँ अपनी बाइक को। और यार यहाँ ओ भाई जंप हो चुकी है यहाँ से, पर गलती से नहीं यार, फेल्ड हो चुकी है जंप इस टाइम पर। अब अपने को ना जैसे तैसे यहाँ से निकलना पड़ेगा, और अगर हम लोग नहीं निकल पाए बच करके तो समझ रहे हो अपनी आज मौत पक्की है। और यार कुछ भी मैं चला रहा हूँ बहुत ज़्यादा बेकार चल रहा है, क्योंकि ना गाइस यार क्या ही बताऊँ, इतने ज़्यादा पुलिस है पीछे की तरफ, और आगे का टायर ही पंचर हो चुका है पूरा। देख रहे हो किस्मत बहुत ज़्यादा बढ़िया चल रही है। और आपने ऐसी बाइक देखी है क्या कहीं, टायर के बिना हम लोग चला रहे हैं, उसके जो भी वो लोहा होता है ना, जो भी होता है उसके हिसाब से चल रही है बाइक। अगर पीछे वाला भी टूट गया तो समझ रहे हो फिर आज हमारी मौत पक्की है। तो भगाते हैं यार, पुलिस से अपने को छुटकारा पाना पड़ेगा। ये तो कुछ गंदा ही अटैक हो गया। शुक्र करो अभी इनको ये चीज़ नहीं पता कि यार ये माइकल और ट्रेवर है, नहीं तो अभी FIB आएगी, मिलिट्री आएगी पूरी, और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। और निकलते हैं यहाँ से भगा करके, देखते हैं पुलिस कब तक हटेगी अपने पीछे से। तो चलो गाइस यार फाइनली ना हम लोग एक जगह पर रुके हुए थे, और इस टाइम पर ना जो पुलिस है वो हट चुकी है पीछे से। और देख रहे हो अब हम लोग कितने ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं। और एक तो ये जो बाइक है ना, इसने अपना बहुत ज़्यादा साथ दे दिया है। आगे का टायर इसका पूरा ब्लास्ट हो चुका है, पूरा टायर और पूरी ट्यूब ही इसकी पूरी ब्लास्ट हो चुकी है। और उस बंदे को क्या नशे हैं भाई, अलग ही गाड़ी आगे जा चुकी है और फिर पीछे गिर रहा है, दोबारा गिर रहा है भाई, समझ रहे हो, टक्कर से बचा और दोबारा गिरा। तो चलो गाइस अब जल्दी से ना मैं अपनी बाइक भगाता हूँ, और हम लोग अपने बेस के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। और बहुत ज़्यादा बेकार काम हो गया था, पर अभी भी टेंशन कम नहीं हुई है। अगर इनको शक हुआ अपने ऊपर कि ये लोग ही थे माइकल और ट्रेवर, तो दिक्कत हो जाने वाली है। और ये अपने ना जो बेस है उसकी बैक साइड है, और यार अपने को बस उस टावर तक जाना पड़ेगा। और पार्किंग के क्लोज ही है, अब तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब जल्दी से अपनी बाइक को भगाते हैं, वैसे बाइक नहीं है, जो मर्जी बोलो इसको, बिना टायर की बाइक को भगाते हैं और चलते हैं सीधा अपनी पार्किंग के एरिया में।
ओके तो गाइस यार हम लोग ना फाइनली अपने पार्किंग के एरिया के क्लोज पहुंच चुके हैं। और यार एक तो ये बाइक, ओ भाई यहाँ पर लेस्टर भी खड़ा हुआ है और ये नाम की ही बाइक है यार, देख रहे हो बहुत ज़्यादा बेकार हालत हो गई है, पर इस टाइम मन थोड़ा सा शांत है। और चल के इससे बातचीत करते हैं कि यार हमने VAGOS गैंग के एरिया की तो गेम बजा दिया है, पर जो उनका लीडर है वो ही बचा है बस। तो चलो गाइज यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, अपने को यहाँ पर वेट करते करते 5 से 10 मिनट हो चुके हैं लेस्टर के। और पीछे की तरफ आप अपनी सिक्योरिटी देख रहे हो, तीनों खड़े हैं, ट्रेवर अपने दोनों एजेंट, क्योंकि आज जो काम हुआ है VAGOS गैंग के लीडर ने अपने ऊपर हमला करा है और उसको पता अपने बारे में कैसे चला बस मुझे वो समझ नहीं आ रहा। और लेस्टर फाइनली आ चुका है, देख रहे हो भाई पता नहीं यार क्या करने गया था ये अंदर की तरफ, और इसका प्लान अभी भी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। और ये कह रहा है कि जाके ना माइकल अपना कोट पैंट डाल ले। और यार अब हम लोग जाने वाले हैं उस होटल के अंदर, और ये तो पूरा भाई ब्रीफ केस ही ले आया हाथ में, और इसके अंदर क्या है यार। और ट्रेवर भी यहाँ पर रहेगा, और जो निसान GTR हम लोग पार्किंग में से लेकर आ चुके हैं। चलो गाइस अब जल्दी से लेस्टर बैठ, और अपने को ना इस टाइम पर चलना चाहिए माइकल के घर पे। और यार वैसे लेस्टर अभी अपने को प्लान नहीं बता रहा कोई, इसका मतलब लेस्टर ने कोई तगड़ा सा प्लान बना करके रखा है। और वैसे आप भी सोच रहे होगे कि अपने पास इतनी खतरनाक खतरनाक गाड़ियाँ हैं, निसान GTR है और भी भाई ब्लैक विंडो वाली है, हम लोग उसको क्यों नहीं लेके जा रहे हैं। मेन रीज़न यही है ना, क्योंकि आधे लॉस सैंटोस में अपनी गाड़ी की पहचान है कि ये गाड़ी है माइकल की। और वैसे भी ना लग्जरी गाड़ियाँ वहाँ पर अलाउड होंगी, सुपर गाड़ियाँ नहीं होंगी। आपको पता है जो सुपर गाड़ियाँ, भाई खुल जाना भाई दिक्कत है इसका सेंसर यार मैं सोच रहा हूँ गेट ही तोड़वा दूँ, इतना ज़्यादा स्लो खुलता है, अब मैं आपको क्या बताऊँ। और अब हम लोग ना अपनी निसान GTR को यहाँ पर खड़ा करके जा रहे हैं, और हाँ यहाँ पर सेफ रहेगी जब तक घर पे अटैक नहीं होगा ना ही हो यार, मैं तो यही सोच रहा हूँ। अब जल्दी से चलता हूँ सीधा मैं अंदर की तरफ, और लेस्टर के पास भी कोई ड्रेस वगैरह है शायद से, और ये भी चेंज करेगा। तो चलो गाइस यार माइकल आ चुका है इतने दिनों के बाद अपने घर में, और यार जो अपनी फैमिली है वो है फार्म हाउस पे। अब जल्दी से अपने को चलना पड़ेगा। और ये बेड कहाँ पर है भाई मेरा, एक सेकेंड, ये बेड कहाँ चला गया? यहीं पर हुआ करता था भाई बेड। मुझे लग रहा है ना भाई कोई चोर आया था अपने घर में, या तो बेड लेकर जा चुका है, या पता नहीं अमेंडा ने या फार्म हाउस पे ना मंगवा लिया हो बेड, ये भी हो सकता है। तो चलो गाइस अब जल्दी से ना मैं अपने कपड़े वगैरह बदलता हूँ, और पक्का यार इस टाइम पर शायद से मैं बॉस बनूंगा, और जो लेस्टर है वो बनेगा अपना ड्राइवर। तो मजा आने वाला है। लेस्टर वैसे कुछ भी नहीं करता है, और आज यार उसको हम लोग ड्राइवर की नौकरी देंगे। तो चलो गाइस यार फाइनली जैसे कि आप देख रहे होगे ना इस टाइम पर हमने डाल लिया है व्हाइट कोट पैंट, और यार ब्लैक बहुत ज़्यादा जचता है माइकल के ऊपर, और व्हाइट भी जचता है। और यार इतने दिनों के बाद अब हम लोग देंगे ड्राइवर की जॉब लेस्टर को। और वैसे लेस्टर ने आज तक नहीं चलाई होगी गाड़ी, पर गलती से ठोक ना दे। और वैसे जो मेन दिक्कत ये है ना कि हम लोग गाड़ी कौन सी देने वाले हैं। और लेस्टर की अपनी बात हुई थी कि यार उसने गाड़ी का कोई जुगाड़ कर रखा है, और पता नहीं भाई लेस्टर है कहाँ पर, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। और इसको होना तो यही चाहिए। और एक बार जिमी के रूम में चलता हूँ, पक्का यहाँ पर होगा।
भाई यहाँ पर भी नहीं है लेस्टर तो, और कहाँ है भाई? ट्रेसी के रूम में है क्या? तो जल्दी से एक बार चल के देख लेते हैं। तो चलो, ओ भाई भाई यहाँ पर देख रहे हो लेस्टर ट्रेसी के रूम में है और उसकी टेडी बियर से यहाँ पर खेल रहा है। रख दे इसको जल्दी, चल जी बच्चा है भाई, कसम से बोल दे रहा हूँ, बिल्कुल बच्चों वाला दिमाग है, आके ट्रेसी के टेडी बियर से खेल रहा है। तो गाइस यार इस टाइम पर ना मुझे सब कुछ समझ आ चुका है। पहले मैं सोच रहा था कि अपनी निसान GTR को यहाँ पर खड़ा करके जाएंगे, पर वो अब नहीं करना अपने को, प्लान में कुछ चेंजेस हैं। और लेस्टर अपने को बोल रहा है कि इसको लेकर चल सीधा बैनी के शोरूम पे, और बैनी ने वो इंतजाम कर दिया गाड़ी का जो उसको मैंने बोला था। तो चलो गाइज अब जल्दी से हमें चलना पड़ेगा बैनी के शोरूम पे। एक तो भाई ये जो गेट में पता नहीं यार किस जगह पर जर लगी है, आवाज़ भी इतनी ज़्यादा करता है और यार बहुत ज़्यादा स्लो है यार। तो चलो भाई इस टाइम पर मुझे लग रहा है ना, अभी तो मैं गाड़ी चला रहा हूँ, बाद में जो भी गाड़ी होगी उसको शायद लेस्टर ड्राइव करेगा। और लेस्टर लग रहा है क्या कोई भाई? बिल्कुल एक ड्राइवर, जहाँ तक तो मुझे लग रहा। आप भी जरूर से बताओ ब्राउन कोट पैंट कौन डालता है भाई? एक तो ड्राइवर है, ब्लैक डालना चाहिए। अगर मैंने ब्लैक कोट पैंट डाला होता तो पक्का यार लेस्टर मुझे बोलता कि तू बन ड्राइवर। और यार लेस्टर ने इस टाइम पर ब्राउन कोट पैंट डाला है और हम लोग इसको ड्राइवर बनवा देंगे। तो चलो गाइस अब जल्दी से अपनी गाड़ी भगाता हूँ, चलता हूँ सीधा पैनी के शोरूम पर। तो चलो गाइस यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, हम लोग अपनी निसान GTR भगाकर आ चुके हैं सीधा पैनी के शोरूम के क्लोज। अब जल्दी से अपने को चलना पड़ेगा। अब मुझे नहीं पता भाई पैनी ने कैसे वो गाड़ी का जुगाड़ करा और वो गाड़ी कौन सी है, ये तो चल कर ही पता चलेगा। और ये है इसका डोर। एक तो ऐसी ऐसी पेंटिंग इसने यहाँ पर करवा रखी है ना, तो भाई बंदा आता है और कंफ्यूज हो जाता है। और ये क्या सीन है भाई, एक सेकेंड, ये बेंटले भाई कितनी ज़्यादा ओपी लग रही है, क्या हम इसको लेके जाने वाले हैं क्या? और यहाँ पर बैनी है सामने की तरफ और इसने एक बंदे को गिरा रखा है। मुझे लग रहा है भाई ये गाड़ी शायद से इसकी है। और इसके हाथ में क्या है भाई, कीस पकड़ रखी है बैनी ने, इसका मतलब ये गाड़ी इस बंदे की है। और यार जो गाड़ी है भाई वो ही है जो हम लेकर जाने वाले हैं, जो लेस्टर बनेगा ड्राइवर और मैं बनूंगा बॉस। और एक बार बैनी से बातचीत करके देखते हैं। तो चलो गाइस यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, अपने इस टाइम पर बैनी से पूरी बात हो चुकी है और ये बंदे की है ये बेंटले गाड़ी। और बैनी बोल रहा है कि मुझे ना लेस्टर का कॉल आया था कि कोई लग्जरी गाड़ी चाहिए जिसको हम लोग एक पार्टी में लेकर जा सकें। और उसके बाद कुछ टाइम पहले बैनी के शोरूम पर ये बंदा गाड़ी रिपेयर करवाने आया था अपनी, इसने नमी ली होगी। बैनी ने उसको बोला कि जल्दी से ना सर आप अपनी गाड़ी ले आओ एक बार, और उसमें ना मैं एक ऐसा कुछ कर दूंगा ना वो गाड़ी बहुत ज़्यादा चमकेगी। और बिल्कुल ही भाई चमका ही दिया बैनी ने, उसकी किस्मत ही पूरी बदल दी और बंदे की गाड़ी तो बहुत ज़्यादा चमक रही है। और वो बंदा, मैंने बोल दिया यार एक तो उसकी गाड़ी, उसको मारना बिल्कुल मत, काम होगा हम लोग उसको गाड़ी दे देंगे। और लेस्टर मेरी बात सुन ध्यान से, अब तू चुपचाप गाड़ी को चला और मैं बैठूंगा तेरे साथ में तेरा बॉस बन के, यही प्लान होगा जहां तक। और एक सेकेंड, ये क्या अपने को बोल रहा है ओ भाई जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, लेस्टर आ चुका है और ये कह रहा है इस टाइम पर मैं बॉस हूँ क्योंकि मैंने सारा प्लान बनाया है और तू तो अपनी रोल्स रॉयस जो गोल्ड है उसको तो ब्लास्ट करवा कर आ चुका है। तो गाइस यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, इस टाइम पर गाड़ी मुझको ही ड्राइव करनी पड़ेगी और लेस्टर है अपना बॉस। और भाई मैं कब से सोच रहा हूँ कि लेस्टर को मैं ड्राइवर बनाऊंगा और इसने तो पूरी अपनी ही गेम बजा दी है। और यहाँ पर है इसकी बेंटले, भाई इंटीरियर देख रहे हो कितना ज़्यादा तगड़ा है यार। और पीछे अपना बॉस बैठा है जिसको मैं सोच रहा था कि बनाऊंगा ड्राइवर। और चुपचाप अब इस गाड़ी को लेकर चलते हैं। कितनी ज़्यादा ओपी गाड़ी लग रही है यार। और देख रहे हो भाई बहुत ज़्यादा यार इसकी लुक खतरनाक लग रही है और सब गाड़ियों से ज़्यादा चौड़ी लग रही है। तो गाइस यार मुझे तो ना ये लग रहा है कि इतनी ज़्यादा चौड़ी गाड़ी मैंने ज़िंदगी में आज तक कभी भी नहीं चलाई है। और जो इसका हॉर्न है एक बार उसको बजा कर देखते हैं। भाई ये क्या है भाई, भाई साहब हॉर्न देख रहे हो कैसा है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं सर्कस में जा रहा हूँ इस गाड़ी को लेकर के। हॉर्न तो इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब जल्दी इसको भगाते हैं और यार और पहुंचते हैं सीधा उसी होटल पर जहां पर मिलिट्री के कर्नल को रख रखा होगा। भाई एक बार ना इसकी स्पीड मैं जरूर से ट्राई करके देखता हूँ। तो चलो गाइस यार इसकी ना एक बार मैं स्पीड ट्राई करके देखता हूँ कितनी ज़्यादा तेज़ भागने वाली है ये गाड़ी। और अभी तक तो बहुत ज़्यादा बढ़िया चल रही है। और एक तो हॉर्न इसका बहुत ज़्यादा स्लो है यार, लग्जरी गाड़ी है ना ऐसा हॉर्न होता है। और जो अपनी गाड़ी है उनमें पता है यार उनके भी हॉर्न चेंज करवाने वाले हैं। तो चलो गाइस अब जल्दी से भगाता हूँ, पहुँचता हूँ सीधा होटल के पास गाड़ी को लेकर के। तो चलो गाइस यार जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होगे ना, हम लोग अपनी गाड़ी को भगा करके उस 5 स्टार होटल के बहुत ज़्यादा क्लोज पहुंच चुके हैं। और इस टाइम पर ना भाई पूरी ना ड्राइवर वाली कसम से फीलिंग आ रही है। कब से लेस्टर अपने को बोल रहा है कि यहाँ से थोड़ा बच कर जाना है और आगे लेफ्ट लेना है, यहाँ से राइट ले रहे और हम लोग होटल के क्लोज पहुंच जाएंगे। और वैसे भाई मुझे पता है लगा हुआ है भाई पागलों की तरह। और एक सेकेंड, लेस्टर ने बोला अपने को डरना बिल्कुल भी नहीं है। सिक्योरिटी देख रहे हो भाई बहुत ज़्यादा यार सिक्योरिटी, सामने की तरफ इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी है। और भाई इसको तो मैं कुछ कह भी नहीं रहा हूँ, ये बिन बात के ज़्यादा दिमाग लगा बैठा अपना। और देख रहे हो सामने की तरफ डॉग वगैरह भी हैं। और लाइट बुझा दूं पहले, कहीं यार बिन बात के चेक करने आ जाए। और इस टाइम एक सेकंड भाई साहब ये अन्ना और क्रिमिनल है। भाई मैं इनको एक बार देख के पूरा पहचान चुका हूं देखने पे ही। और शायद ये लोग भी इस होटल में आए हैं और ये तो यार कायो पेरिको थे और ये लोग यहाँ पर कैसे आ चुके हैं। और जल्दी से ना अपने को ना इस टाइम निकलना चाहिए इस सीधा पार्किंग में, क्योंकि वहां पर मुझे अब सही नहीं लग रहा है। हम लोग सोच रहे थे कि हम दो लोग ही होंगे और वहां पर तो पूरे बंदे बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। देख रहे हो गाइस यार इस टाइम पर ना हम लोग पूरी प्लानिंग करके गए थे। मेरे हाथ में था फूलों का पूरा गुलदस्ता और जो लेस्टर है उसके हाथ में था एक रोज। हम लोग सोच रहे थे कि पूरे अच्छा बिहेवियर बनाकर जाएंगे और फेक आईडी तो अपने पास थी ही फेक नाम की। और भाई देख रहे हो यार क्या सीन हो गया यहाँ पर। और पूरा जो गुलाब है हाथ में लेस्टर के, वो भी मुझे लग रहा है कि पूरा मुरझा जाएगा। तो गाइस देख रहे हो यार, अब मेरा पूरा दिमाग खराब हो रहा है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स पे प्रॉब्लम्स। पर इसको फेंको यार, पता नहीं क्या ही मैं फूलों का गुलदस्ता लेकर के कर रहा हूँ। और हम लोग जाएंगे होटल में, लेस्टर बोल रहा है, पर यार इस टाइम अगर हम लोग जाएंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। माइकल भी बहुत ज़्यादा गुस्से में, जैसे कि आपने इसका फेस देख ही लिया होगा। और भाई बहुत ज़्यादा कसम से मूड पूरा ख़राब हो चुका है। और अगर हम लोग इस टाइम पर जाएंगे और अपनी जो प्रॉब्लम है अन्ना और क्रिमिनल, वो लोग पक्का मिलेंगे और अपने को होटल में जा करके उनसे थोड़ा ना बच कर रहना पड़ेगा। वो लोग हमें ना देख पाएँ, हम लोग उनको ही ना देखें तो सही है। वो मिलिट्री के कर्नल को मारने के लिए वो लोग आए होंगे, इतना तो मैं पक्का श्योर हूँ, तब भी यार उनको एल रूबियो ने भेजा होगा। तो चलो गाइस यार, अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है ना तो वीडियो को ना जरूर से जाके लाइक कर देना। लाइक है मैं पूरे 15,000 लाइक का, चैनल पर चैनल को भी ना जरूर से सब्सक्राइब कर दो। 2,05,000 सब्सक्राइबर जल्दी से अपने भाई के करवाओ। तो चलो गाइस यार, इंस्टाग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, उसको भी जाके फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं बहुत ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, love you all.